नीचे से लेना, ये थोड़े बहुत कर रहे हैं।
पीपीपी मोडल यानी कि सार्वजनिक निजी भागीदारी। आप नाम पर नहीं जाइए, नाम तो पब्लिक का है और पार्टनरशिप का है, लेकिन असल में बड़े सेठिए ही इसमें हिस्सेदारी ले सकते हैं। और धीरे धीरे अब सरकार सारे सरकारी उपक्रम निजी कंपनियों के हाथों बेचने जा रही है। सरकार मजे में है क्योंकि अब किसी का विरोध कहीं होने वाला नहीं है। चलिए खैर, आपको एक और जानकारी दे दें कि इसी पीपी मोड पर देश के 3 एयरपोर्ट दिए जा चुके हैं, यानी कि निजी हाथों में इन्हें सौंपने की तैयारी हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में एयरपोर्ट के निजीकरण पर मुहर लग गई। कैबिनेट ने जयपुर, गुवाहाटी और तिरुवनंतपुरम एयरपोर्ट को पीपी मॉडल के तहत लीज पर देने का फैसला किया है। ये एयरपोर्ट 50 साल के लिए लीज पर दिए जाएंगे। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कैबिनेट फैसलों की जानकारी देते हुए बताया कि इससे 1070 करोड़ रुपए, 1070 राइट बोल रहा हूं, इससे 1070 करोड़ रुपए मिलेंगे। इस रकम का इस्तेमाल एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया छोटे शहरों में एयरपोर्ट बनाने पर करेगी। साथ ही यात्रियों को भी कई सुविधाएं मिलेंगी। केंद्र सरकार ने बीते साल सार्वजनिक निजी भागीदारी यानी कि पीपीपी मॉडल के तहत परिचालन, प्रबंध और विकास के लिए लखनऊ, अहमदाबाद, जयपुर, मैंगलोर, तिरुवनंतपुरम और गुवाहाटी के हवाई अड्डों का निजीकरण कर दिया था। क्यों लिया गया ये फैसला? ये माना जा रहा है कि airport lease पर देने के लिए निजी निवेश को बढ़ावा मिलेगा। एयरपोर्ट चलाने में होने वाले नुकसान की कमी होगी। आपको बता दें कि देश में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के पास अभी 100 से ज़्यादा एयरपोर्ट हैं और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के 90 से ज़्यादा एयरपोर्ट घाटे में चल रहे हैं। चलिए चलते चलते आपको एक जानकारी और दे देते हैं। भारतीय railway catering and tourism corporation यानी कि IRCTC, इसमें सरकार अपनी हिस्सेदारी जो है वो बेचने जा रही है। CNBC आवाज़ को सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक IRCTC में OFC के जरिए हिस्सा बेचा जाएगा। इसके लिए विनिवेश विभाग ने बोलियां मंगाई हैं।
अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो CBC news wire का चैनल सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आए तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो CBC wire का पेज लाइक करिए। अगर आप Instagram पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं।